नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life और मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। जिस चीज़ के कयास लगाए जा रहे थे jyoti maurya मामले में वही हो रहा है। जी हां, आपको बता दें कि jyoti maurya मामले में अब jyoti maurya ने जितनी भी बेनामी संपत्ति, संपत्ति इकट्ठी की है, जितने भी वो संपत्तियां जो, अ, पति aalok maurya को नहीं पता है, उन तमाम संपत्तियों को अब जब्त किया जा सकता है। दरअसल हम ये इसलिए कह रहे हैं क्योंकि jyoti maurya को एक नोटिस भेजा गया है। जी हाँ, jyoti maurya को नोटिस भेजा गया है जांच कमेटी की ओर से और इस नोटिस में कहा गया है कि jyoti maurya जांच कमेटी का सहयोग करे पूछताछ में और साथ ही प्लॉट और मकान की तमाम जो दस्तावेज हैं जो उनके पास हैं, जो उनके पास जानकारियां हैं, उनके प्लॉट की, उनके मकान की तमाम जो चीज़ें हैं वो दी जाए। यानी कि पूरा जो संपत्ति का लेखा जोखा है जो jyoti maurya के नाम पर है वो jyoti maurya अब जांच कमेटी के सामने रखेंगी। ये नोटिस जो है वो jyoti maurya को परेशान कर सकता है, उनकी मुश्किलें बढ़ा सकता है। कहा यह जा रहा है कि jyoti maurya का सस्पेंशन भी हो सकता है। jyoti maurya के पास अगर आय से अधिक संपत्ति पाई गई तो पहले तो जांच कमेटी उन संपत्तियों का ब्यौरा जो है वो इकट्ठा करेगी, फिर उसके बाद अगर भ्रष्टाचार में इसके नाम सामने आते हैं तो jyoti maurya का सबसे पहले सस्पेंशन होगा, फिर उसके बाद धाराओं के आधार पर जेल की सज़ा और जुर्माना भी हो सकता है। साथ ही जो संपत्ति jyoti maurya ने बेनामी रूप से इकट्ठा की है, इन संपत्तियों पर अब जो, अ, सरकार का एक्शन है वो हो सकता है, कुर्क की जा सकती है संपत्ति, या फिर यहाँ पति aalok maurya ने जिस हिसाब से आरोप लगाए कि मैंने बहुत सारे जो पैसे हैं वो jyoti maurya के पढ़ाई में लगाए हैं, ऐसे में कोर्ट jyoti maurya के पति aalok maurya को मुआवजे के तौर पर उन्हीं संपत्तियों का कुछ हिस्सा दे सकती है। तमाम जो कयास हैं वो लगाए जा रहे हैं, लेकिन एक बात साफ है कि प्लॉट और मकान का जो ब्यौरा मांगा गया है जांच कमेटी की ओर से, वो jyoti maurya के लिए काफ़ी ज़्यादा चिंताजनक वाली बात है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, देखते रहे next9life।